राधे राधे दोस्तों आज की पीडियो में हम माख मास महात्यम का पच्चीसवा अध्याई सुनेंगे पच्चीसवा अध्याई प्रारंभ पिसाच कहने लगा कि हे मुनी केरल देश का भ्रामन किस प्रकार मुक्त हुआ यह कथा किरपा करके विस्तार पुर्वक कहिए देव घुती कहने लगा किरल देश में वासु नाम वालाईक वेद परांगत भ्रामन था उसके वंधुओं ने उसकी भूमी छीन ली जिससे वह निर्धन और दुखी होकर अपनी जन्म भूमी त्याग कर देश बिदेश में घूमता किसी बैधी से ग्रष्ट होकर मृत्यू को प्राप्त हो गया उसका कोई वांधब ना होने के कारण उसकी और धव बैधिक किरिया नहीं हुई और ना ही उसकी दाह किरिया हुई इस प्रकार किरिया के लोग होने से निर्धन वन में प्रेत होकर चीरकाल तक फिरता रहा सी ताप भूख प्यास के दुख से हाहा कार करता हुआ वह नंगे सरीर रोता फिरता था परन्तु उसको कहीं सदगदी नहीं दिखाई देती थी सर्वता दान ना देने से वह अपने कर्म फल को भोगता था जो लोग अगनी में आहुती नहीं देते भगवान का पूजन नहीं करते वे आत्म विद्या का अभ्यास नहीं करते अच्छे तीर्थों से भी मुखर हते हैं जो लोग दुखी लोगों को स्वर्न वस्त्र ताम्बूल रत्न फल तथा जल नहीं देते तथा छल कपड से जीवी का प्राप्त करने वाले दूसरों तथा इस्त्रियों का धन हरने वाले पाखंडी कुटिल चोर बाल बृद्ध तथा आतूर और इस्त्रियों पर निर्दयता करने वाले आग लगाने वाले विस देने वाले जूठी गवाही देने वाले कुमार्ग पर चलने वाले माता पिता भाई बहन संतान तथा अपनी इस्त्री का त्याग करने वाले जो सब तीर्थों में दान लेते हैं पालन करन वाले स्वामी को त्यागने वाले गौर तथा भूमी के चोर वेदों की निंदा करने वाले वृत्था द्रोह करने वाले प्रानियों की हिंसा करने वाले देबता गुरू की निंदा करने वाले या सभी बारंबार प्रेत पिसाच राक्षस तथा पुरी योनियों में जन्म ल इस प्रकार प्रेत की गती देख कर पाप कर्म कदाबी नहीं करने चाहिए ब्रहामन कहने लगा कि इस प्रकार उस केरल ब्रहामन ने उस परवत पर अधिक समय व्यतीत करके एक मार्ग में एक पतिक को देखा जो दो गगरियों में त्रिवेनी का जल लिये हुए था आनंद का जल मुझको पिलाओ नहीं तो मैं तुम्हारे प्रान ले लूँगा देव घुती कहने लगा कि दुखी दुर्बल नंगे मुर्जाय हुए तुम कौन हो पैरों से प्रिथवी को असपर्स ना करके चलते हो लोमस जी बोले प्रेतिया बचन सुनकर कहने लगा कि मेरे ऐसा होने का कारण सुनो मैंने कभी ब्रहामनों को दान नहीं दिया अत्यांत लोभी क्रियाहिं दूसरे के अन्न से पलने वाला था मैंने कभी किसी को भिक्षा नहीं दी ना दूसरे के दुखों से दुखी हुआ प्यासे प्रानियों को मैंने कभी जल नहीं पिलाया मैंने कभी छाता जूता दान नहीं किया, ना किसी को जल का पात्र, पानिया औसिदी किसी को दी, ना मैंने अपने घर में कभी किसी अतीथी को ठहरा कर उसका सत्कार किया, अंधे वृद्ध, अनाथ और दीनों को मैंने कभी अनसे संतुष्ट नहीं किया, और ना ही किसी रोगी को मुक्त किया, ना कभी ब्रहामनों को दान दिया, ना कभी अगनी में हवन किया बैसाखा दिमास में किसी को ठंधा जल नहीं पिलाया, ना ही मैंने बर या पीपल का कोई व्रिक्ष लगाया ना किसी प्रानी को बंधन से छुराया, कभी कोई व्रत करके सरीर को नहीं सुखाया, इस कारण मेरा पुर्व जनम सब बुरे कारियों में ही व्यतित हुआ, मेरे पुर्व जनम के कर्मों से ही मेरी यागती हुई है, इस वन में वयागर भेडिये से बचा हुआ मास तथा, जन सेव एक्छा से मैं कुछ नहीं खा सकता, सर्प की तरह केवल पवन भक्षन करके जीवन व्यतिर करता हुँ, बल बुद्धी, मंत्र, पुरुसार्थ से, लाव, हानी, सुख, दुख, विवाह, मृत्यू, जीवन, रोग, भोग, तथा व्योग में केवल भाग ही कारन होता ह गुरूप, मुर्क, कुकरमी, निंदि तथा प्राक्रम से, हीन मनुस्य भी भाग के से ही राजय भोगते हैं, काने, लूले, लंगरे, नीती, हीन, निर्कुन, नपुन्शक भाग के से राजय प्राप्ट करते हैं, परबत पर भी वल्वान राक्षा स्पिचास रहते हैं, आपको उनका भै नहीं होना चाहिए क्योंकि धर्मात्मा पुर्षों की उनकी पवित्रता ही रक्षा करती है। ग्रह नच्छद्र देवता, सर्वता, धर्मात्माओं की रक्षा करते हैं। यह पिसाच आप जैसे भक्त की तरफ आख उठा कर भी नहीं देख सकते। जो नारायन भगवान की भक्ती से पवित्र रहता है, उसको प्रेत, पिसाच, भूत ना कोई बाधा नहीं दे सकते। जो पवित्र और दानी है, उनको कभी भय नहीं हो सकता। हे ब्रहामन, इस प्रकार करमों का फल भोगता हुए मैं यहां रहता हूँ, ऐसा सोच कर मैं सोक नहीं करता। एक बार मैं जलावनी नदी के किनारे पर गया था, वहां पर घूमते हुए मैंने सारस के वचनों को सुना था। इति माख मास महातिम 25 वा अध्याय संपूर्ण, बोलो विष्णु भगवान कीज़े, लक्ष्मी नारायन कीज़े। वीडियो पर संद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे, और आगे का अध्याय सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को आउन कर ले, जिससे मेरी अगली आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, तो फिर मिलती हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में जैसरे कृष्णा राधे राधे